अगर आपके पास एक Windows 10 का laptop या PC है जो अभी आपने recently purchase किया है और आप उसके features के बारे में ज़्यादा aware नहीं है तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए useful होगा आपको वीडियो में आपको Windows 10 के top 10 features के बारे में बताओंगा जो as a beginner as a basic चीज़े के basis पे आपको वो features के बारे में बता होना चाहिए है तो यहाँ पर next feature है Windows 10 का for beginners वो है C drive को clean करना C drive को clean करनेंगे लिए आपको अपना my computer open करना है और यहाँ पे आपको C drive का option मिल जाएगा simply उसको select करके mouse पे right button click करना है और यहाँ पे आपको property पे visit करना है then इसके बाद आपको यहाँ पे downset में एक option मिलेगा disk का clean up का simply आपको इस पे click करना है यहाँ पे file scan होगा unnecessary files आपको यहाँ पे दिख जाएंगे दिन इसके बाद जो unnecessary files है जो आपको नई चीह है उन पे simply आपको tick mark करना है और यहाँ पे downset में एक और option मिलेगा clean up system file simply आपको उस पे click करना है फिर से यह file यहाँ पे scan होगा और यहाँ पे wait करना है जब तक कि यहाँ पे जो scanning है वो complete ना हो जाए जैसे scanning complete होगा तर इसके बाद यहाँ पे आपको unnecessary files के list दिख जाएंगे make sure कि यहाँ पे जो windows के update है वो यहाँ पे delete नहीं होने चीए बट इसके अलावा जो rest है उन्हें आप यहाँ से stick mark करके delete कर सकते है बट don't worry यह सिफ only unnecessary files से जो आपके PC में जबा हो जाते है as a cache memory के base पर so इसको आप delete कर सकते हैं but accept windows 10 operating system so the next feature है windows 10 का basic feature for beginners वो है background में wallpaper को किस तरह के से change करते हो even set कर सकते हैं तो पहले आपको personalization में जाना है देने उसके बाद आपको यहाँ पे एक option मिल जाएगा background option का simply आपको इस पे click करना है और यहाँ पे आपको option मिल जाता है बैग्रांट में wallpaper set करने का आपको यहाँ पे तीन options मिलते हैं जहाँ तो आप यहाँ पे default to browse photos का भी use कर सकते हैं otherwise आप यहाँ पे picture पे click करके जो आपके manually है जो आपनी personal photo को भी आप यहाँ पे as a wallpaper set कर सकते हैं कि as a normal सी बात है तो काफी advanced आपका feature है और एक तैसे इतना भी advanced नहीं है बट यहाँ पर यहाँ पे आपको ज्यादा ही ज्यादा ही decent आपको लगेगा इवन आप यहाँ पे इन colors को customize करके अपने नीडेन अपने requirement के according color को set कर सकते हैं थर्ड यहाँ पे आपको slideshow को option मिलता है कि आप यहाँ पे कोई भी wallpaper को आप set कर सकता है टाइमर सेट कर सकते हैं और जिससे की वो जो photos है जो images है वो टाइम के हिसाब से यहाँ पर changes होंगे तो आप यहाँ पे complete लेक टाइमर भी सैट कर सकते हैं जिससे की वाल प्र वर यहाँ पे चेंज होंगे तो फ्रेंड्स यह थे Windows 10 के टॉप बेसिक से फीचर्स फॉर इस्पेशली फॉर बिगेनर्स तो आप इसको जब आप प्रैक्सिस करें प्रैक्सिस करते करते आपको इसकी हैबिट हो जाएगे और फिर आप इस फॉर इसके बारे में अवेर हो जाएगे तो यह थे टॉप 10 फी करके विजट कर सकते हैं